अस्सलाम अलेकुम और रहमदुलाही बरकातु हूँ गुड मॉर्निंग तो अले स्टूडंस एंड वेलकम अगेन इन आवर ओनलाइन क्लासिस उम्मीद है कि आपके जो फिफ्ट यूनिट टेस्ट के पेपर है वो सभी आपके बहुत ही अच्छे से कहे होगे आपने इमानदारे के साथ और मेहनत के साथ टेस्ट को कंप्लीट किया होगा हमारा ओनलाइन क्लास का जो सिलसला है हम उसे शुरू करते हैं आगे बढ़ाते हैं क्योंकि अभी चैप्टर हमारे बहुत सारे बाकी है चेप्टर नंबर 9 में भी बहुत सारे कॉंसेट बाकी है उसे हम किलियर करते हैं चेप्टर नंबर 9 जिसका नाम है हिजान तहरीक और हिजान अब तहरीक किसे कहते है यह हमने समझ लिया है जिसने नहीं समझा है वो पहले की वीडियोज को देखिए उसमें भी हमने बात किया कि तहरीक की में दो किसमें हैं जिस्मानी तहरीक और एक है नफसी समाजी तहरीक जिस्मानी तहरीक में हमने बात किये थी भूख, तिशनगी, नींद और जिंसियत चारों चीज़े ऐसी है जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमारी जरूरी तहरीकों में से एक तहरीके है ठीक है आज हम इस सिशन में समझेगे नफसी समाजी तहरीक में कौन-कौन सी तहरीके आती है और कितिनी इंपोर्टन से हमारी लाइफ में उसकी क्या एहमियत है नफसी समाजी तहरीक जिस्मानी तहरीक की तसकीन की तरह चंद नफसियाती तहरीकों की तसकीन भी जहनी सहित की नशुनमा के लिए एहम है जिस तरह से हमारी जिस्मानी तहरीके हैं लाइक भूग, तिशनगी, नीद, जिंसियत सेम उसी तरह से हमारी जहनी सहथ के लिए भी नफसी समाजी तख्रीक बहुत ही जाद हैमियत रखती है इन तख्रीकों के अदम तसकीन से फर्द में मन्फी नफसियाती असरात रूनमा होते है अदम तसकीन का मतलब होता है कि जो वो चीज़े हमें हासिल नहीं होती है तब हमें एक नेगिटिव साइकलोजिकल इफेक्ट होते है बिमारिया हो सकती है उससे हमारे दिमाग में नेगिटिव ख्यालात आना शुरू हो जाते है जिस तरह से जिसमानी सहथ के लिए जरूरी है जिसमानी तहरीके सेमें उसी तरह से हमारे जहनी सहथ के लिए जरूरी है हमारी नफसी समाजी तहरीके नफसी समाजी तहरीकों में आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है उन चीज़ों का शमार होता है तहसील की तहरीक, इक्तिदार की तहरीक और शिफक्त और राबते की तहरीक इसे हम वन बाइवन डीटेल में समझते हैं कि ये तहरीकों में किन चीजों का शुमार होगा First है हमारी तहसील की तहरीक गुजराती में से कहेंगे सिद्धी माटेनी प्रेढा Achievement Motive कोई चीज को हमें हासिल करना है वो अच्यूब्मेंट कहलाता है हमारा अच्यूब्मेंट मेक लेंडिट के राय की पमुजब जोकाम उठाने वाले मौाशी लाके की तश्कील करने वाले मुंदजमिन वगेरा तेसील की तहरी के सबब ही अफ़ाल अन्जाम देते है ऐसे लोग धन दौलत या नफ़ा के बज़ाए तैसील या काम्याबी की खौईशे कार गुजारी अन्जाम देते है देखें यह आप यहाँ पर ध्यान देना है कि जो तैसील की तहरीक में हम जिसकी बात कर रहे हैं मतलब हम उन लोगों की बात कर रहे है जो धन दौलत कमाने की बज़ाए नफ़ा कहां से हासिल हो जाएगा कहां से मैं शौटकट रास्ता निकाल के अमीर हो जाओ या फिर सकसेस हो जाओ उन लोगों की बात नहीं कर रहे है यहाँ पर काम्याबी के खुआईश मन लोग जो जद्दो जहत करना जानते हैं, जोकम उठाना जानते हैं, मेहनत करना चाहते हैं, उनकी बात हो रही है तहसील के इस तहरीक इनसानी नश्वनमा में एहम रोल अदा करती है पेशावराना तहसील हासिल करने वाले खिलाडियों, साइंस दानों, फणकारों और सनतकारों में तहसील की शदीद नज़्दा, तहरीक नज़र आती है मतलब ऐसे लोग जो अपना गोल, अपना मकसद तैय करते हैं, अपनी कामियाबी को हासिल करने के लिए मेहनत और मुशक्क्त करते हैं जैसे एक्जांबल के तोर पर हम बात करें, धीरुबाई अमबाने या एपी जब्दुलकलाम, जैसे हजीम शक्षियात का तालुप मामुली घराने से होने के बावजुद, उन अफराद ने अपने इलाके में गैर मामुली तैसिलात हासिल की थे ठीक है, ऐसे लोग जो मामुली घराने के होते हैं, लेकिन जब वो अपना एक गोल बना लेते हैं, कि मुझे यह अच्छिव करना है, उसके लिए वो कोई भी तरीके के जद्दुजायत करते हैं, मेहनत करते हैं, और अपना गोल को हासिल करते हैं वो जो तहरीक होती है, वो तहरीक को कहते हैं तैसिल की तहरीक, अब जो इस तरीके के जो लोग होते हैं, जो अपना गोल हासिल करने के लिए जद्दुजायत मेहनत करते हैं, उनके अंदर कुछ अलग खासियत होती है, जो नॉर्मल इंसानों में, मतलब आम इंसानों से उन कामिल अफराद में दर्जे जिल उसाफ की तर्जे पाई जाती है। पहला है आसान नहीं बलके मुश्किल अफ़ाल का इंतखाब करते हैं। जो कम आसान हो वो काम को करने की चाहां वो रखते नहीं। वो कुछ अलग से मुश्किल काम को लेकिन उसे भी सही तरीके से 101% डे कर वो काम को और अच्छा करने की कोशिश करते हैं। इसलिए पहला है कि वो आसान नहीं बलके मुश्किल काम को, मुश्किल अफ़ाल को इंतखाब करते हैं, पसंद करते हैं। मौावज़ा सिले की तौकी के बगएर फैल की तक्मीलियत की जानिब तवज्ज़ देते हैं। यह एक दूसरी खासियत हैं इन लोगों के अंदर जो तैसिल की तहरी के हामिल अफराद होते हैं उन में। मौावज़ा यनि के पैसा, इनाम, यह सारी चीज़ों के बारे में वो नहीं सोचते हैं। तीसरा है, इन्फरादी जुम्मेदारियों को तसलीम करते हुए मकसूद की तरफ तोर पर तरक्की करते हैं। इन्फरादी जुम्मेदारी को समझते हैं, इन्फरादी जुम्मेदारी यनि के अपनी खुद की जुम्मेदारी क्या है, उसको भी समझते हैं। Suppose करो कि आपको कोई teamwork दिया गया है, आपके team में 5 लोग है, अब उन 5 लोगों में आपको कितना काम करना है, वो यह चीज समझते हैं, जरूरी नहीं कि, मतलब वो यह नहीं समझते कि teamwork है, अगर मैं नहीं करो तो भी चले, काम के लिए कोई काम चोरी नहीं करते हैं, उन्हें पत काम है, उतना जादा करने की वो कोशिश करते हैं, तो इस तरह से तीन चीज़े उन में पाई जाती है, आसान नहीं, बलके मुश्किल काम लेते हैं, मौाज़े की इनाम के बगेर वो अपना काम करना का सोचते हैं, और इन्फरादी जुम्मेदारियों को तस्लीम करते हैं, अगर वो मानलो टीम के लीडर है, तो लीडर के तौर पर उनका क्या काम है, वो भी यह समझते हैं, तो इस तरह से भले छोटे मोटे घराने के वो दौलत उनके पास ना हो, लेकिन फिर भी वो अपने सक्सेस को अपने गोल को हासिल करते हैं, तीक है, उसके बाद है, अगर वो रहना उसे कोई सिखाता नहीं है, गुरू में रहना, मतलब गुरू में रहना इसान को इसान कोई सिखाता है. बच्छन में पैदाइश के बद बच्चा अपने एक छोटा सा गुरू अपने खांदान में आता है। फिर अपने पड़ोसी दोस्तों के साथ, स्कूल में, समाज में, इस तरह से हमारी ये हैवानी फितरत है कि हम ग्रू में रहते हैं. इंसान में इसी जिबिल्लत की तरगीर की वज़ा से दिगर अफराद के साथ इलहाग की तमना रखता है. समझेगे इलहाग क्या है डिटेल में? इलहाग की तहरीक की जरीए कुम्बे और समाज की तश्कील होती है. बच्चे अपने तहफूज और आराओं और शाहिस हासिल करने के लिए माबाप और कुम्बे के दिगर अफराद की सहुबत की खौईश रखता है. मुच्चना तोर पर चंद अफराद या आला दर्जे के योगियों के इलावा किसी को तन्हा रहना पसंद नहीं. फर्द तन्हा होता है तब किसी ना किसी की सहुबत की खौईश रखता है. मौच्चना दर्जे में फेस्बूक, ट्विटर, वाटसअब के इस्तेमाल में होने वाला इजाबा भी जो इंक्रीज हो रहे हैं वो भी इलाव की तहरीक की तरफ ही निशान दहीं करता है. इलाव की तहरीक मतलब वर्द कोई भी इनसान अकेले रहना पसंद नहीं करता है, किसी के साथ रहना पसंद करता है, ग्रूप में रहना पसंद करता है, हाँ ये अलग बात है कि सम्टाइमस हमारा मूर आफ होता है, तब हम अकेले रहना पसंद करते हैं, लेकिन जिंदगी बर के लिए नहीं चंद लम्हाद के लिए थोड़े टाइम के लिए हम तना रहना पसंद करते हैं लेकिन जिंदगी बर के लिए नहीं टीए टीट के जरिये इलहाग की तहरीकी भी पेमाईश की जाती है ठीक है तो इलहाग की तहरीक है नहीं के हमें साथ में रहना अपने फ् प्लेस के कोई फ्रेंड्स होते हैं तो ये इलाग की तहरीक है जिसकी वज़े से हम लोगों के साथ ग्रोप के साथ रहना पसंद करते हैं ठीक है तो आज हमने पढ़ा कि दो तहरीकी पढ़ी अब जो दो तहरीके हैं वो हम नेक्सरा शेशन में पढ़ेगे तहसील की तहरीक और दूसरा हमने पढ़ा इल्हाग की तहरीक याद रखना है तहसील की तहरीक यानि के वो तहरीक जो लोग अपने गोल को अपने मकसद को अच्छीव करने के लिए मेहनत करते हैं मुशक्कत करते हैं और तब जाके वो गोल को हासिल करते है वो लॉंग रास्ता लेना पसंद करते है शॉर्ट कट रास्ते में वो यकीन नहीं रगते है ज़्यादा पैसा मिल रहा है डिगली हासिल कर लो इन सब में वो नहीं मालते मैनत करते हैं इसके बहुत सारे एक्जामपल है जो मेहनत करके अपनी जिंदगी में आगे बढ़ते है और इलहाग की तहरीक हमें एक दुसरे के साथ रहना पसंद होता है एक दुसरों के साथ हम रहते हैं वो तहरीक कहलाती है इलहाग के तहरीक जितने भी पॉइंट यहों से नोट डाउन कीजिए और नोट में लिखिये थेंक यू